हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे 2 कप चावल, kache chawal से बहुत ही टेस्टी और healthy nashta. ये आपको बहुत पसंद आएंगे। चलिए बनाना शुरू करें। इसके लिए हमने ले लिया है ये चावल, kache chawal है। इन्हें हम 3-4 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और अभी हम इन्हें मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। पहले चावल को मैंने धो के अच्छे से भिगो दिया था और इसमें थोड़ा पानी है, अभी हम मिक्सी में डाल देंगे और पानी की सहायता से इन्हें हम पीस लेंगे। इसमें डालेंगे 3-4 हरी मिर्च और इसमें डालेंगे 1 इंच अदरक। अदरक को मैंने छोटे-छोटे टुकड़े में कर लिया है और 4-5 कलियाँ लहसुन की। लहसुन अगर पसंद नहीं करते तो ना डालें। हमने चावल को अच्छे से पीस लिया है। ये देखिए इसका कंसिस्टेंसी इस तरह से हुआ है और इसमें हम मिलाएंगे और इंग्रेडिएंट। तो सबसे पहले दही मिलाएंगे जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद हम मिलाएंगे कुछ सब्जियां। सब्जियां अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हो। सब्जी डालने से बहुत हेल्दी होगा। और ये मैंने एक गाजर बारीक बारीक काट के डाल दिया है, कैप्सिकम बारीक काट के डाला है, प्याज डाला है, एक प्याज को भी मैंने बारीक बारीक काट के डाल दिया। और इसके बाद इसमें डालेंगे नमक और मिर्च। मिर्च अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। और ये मैंने ओरिगेनो डाला है, 1 टीस्पून। ओरिगेनो नहीं है तो आप भुना जीरा पाउडर डाल सकते हो। काली मिर्च पाउडर डाल दिया है मैंने। और ये हरा धनिया, और इन्हें सा-, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अगर इ-, इन्हें मिक्स करने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो हम 1-2 टेबलस्पून पानी डाल सकते हैं। आ, इसमें हमने दही डाला है, मेरे हिसाब से तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इसी से हम बैलेंस कर लेंगे। बैटर को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। ये देखिए, ये बैटर में हमने कोई पानी नहीं डाला है। जो पीसने के टाइम हम पानी डाला था वही पानी है और दही है, तो ये कंसिस्टेंसी भी ठीक है। अभी हम इसमें इनो डालेंगे, half teaspoon Eno, baking soda, baking powder जो भी आपके पास है आप डाल सकते हो। मिक्स कर लेंगे। बैटर तैयार कर लिया है और हमने पहले टोस्ट बनाना है। और ये टोस्ट बनाने के लिए टोस्टर ले लिया है, ये गैस टोस्टर है। और इसमें हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इसमें डाल देंगे थोड़े-थोड़े करके बैटर। और बैटर डालने के बाद दोनों साइड ऊपर और नीचे हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और बैटर डाल दिया है। और अभी गैस पे हम सेक लेंगे।
इन्हें हम गैस पे इस तरह से अलत्ते पलटते सेक लेंगे और ये दो दो मिनट सेकना है दोनों तरफ से। अच्छे से sandwich को अच्छे से सेकने के बाद हम निकाल लेंगे। और ये देखिए, खोल के दिखा रही हूँ, बढ़िया कलर आ गया है और हम इन्हें इस तरह से निकाल लेंगे। इतना बढ़िया sandwich बन के तैयार है। आप जब बनाओगे ना आपको पसंद आ जाएगा। ये देखिए sandwich तैयार है। इन्हें मैं काट के दिखा रही हूँ। ये देखिए बढ़िया सा sandwich बन के तैयार है और ये देखिए कितना जालीदार है। आप जब बनाओगे और ये बहुत ही हेल्दी है, आपको बहुत पसंद आएंगे। और बाकी sandwich भी हम इस तरह से बना के तैयार। चलिए अभी हम बना लेते हैं cheela. cheela बनाने के लिए एक पैन को इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इसमें डाल देंगे बैटर। बैटर हमने दो चम्मच भर के डालना है और कवर कर देना है थोड़ी देर के लिए। इन्हें हम मीडियम फ्लेम में आ, फ्राई करना है, सेकना है। और ये तीन मिनट के बाद हमने कवर हटा लिया है और इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल, ऑयल स्प्रिंकल कर देंगे तो आ, और पलट देंगे इस तरह से। ये देखिए बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है और इस तरह से दोनों साइड को हम छेक के इन्हें हम निकाल लेंगे। और इसी तरह से बाकी की भी cheela हम बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बन के तैयार है। दो तरह की नाश्ता बनाया है हमने और इस नाश्ते की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आएंगे। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।